सब्सक्राइब कीजिए मैक्स इन्वेंशन चैनल को और बेल इकन को दबाएए लेटेस्ट इन्वेडियो सबसे पहले देखने के लिए है गाइज वाट्साइब इस होड़ आप एंड वेल्कम तो यूट्व चैनल ऑन मैक्स इन्वेंशन आपको याद है साउमी 2017 में चैना पे इसके प्विएस मोडल लांच किया था जो चैना में MI5X नाम से लांच हुआ था और वहीं सेम मोडल इंडिया पे लांच हुआ था MI A1 की नाम से बिकाज इंडिया में ये फोन आया था स्टॉक एंडर्ड फीचर के साथ और इसकी बाइसी ये फोन इंडिया बहुत वे पॉपलरी मिला था बिकाज इस प्राइसेंज में कोई भी स्मार्टफोन में स्टॉक अनकी फीचर नहीं रहाता है और सावमी इसे करके दिखाया था चली इस बितो शुरू करते है So as you guys do know that Apple the king of the notch they have made everyone follow them including one of the most popular smartphone brand have introducing the notch on their phones just because Apple did it but this phone still have a chin including a iPhone 10 like notch I mean what's the point to having a notch on a phone when you're still going to have the chin So यहांसे एक बात क्लियर है कि सभी popular smartphone company Apple को follow कर रहा है but not Xiaomi आप अगर बात करेंगे Xiaomi की latest model की बारे में यानि MI Mix 2 S की बारे में यह phone complete difference था किसी भी device से इसकी design काफी same था इसकी PBS model यानि MI Mix 2 के जासा Alright, come back to the topic So a new report says Xiaomi MI A2 spotted on TINA with iPhone 10 like cameras Guys, अगर आपकी याद है मैं में फिचले वीडियो में इसकी camera के regarding बात किया था यानि MI A2i का dual 13MP भातिकले setup rear camera के साथ with f1.7 aperture Xiaomi A1 को popular मिला था उसकी बैते हिन camera and stock android feature के बारे से and I think Xiaomi 6S पर follow करेगा और उसकी next model यानि MI A2 पर भी आप यह feature देख पाएंगे and a very trusted Korean media says that Xiaomi MI 6S या फिर MI A2i का 5.9E display के साथ और इसकी quality होगा full HD plus display और यह आएगा dual rear camera के साथ और आप अगर बात करेंगे इसकी overall design की बारे में तो यह आएगा metal body के साथ जो फोनों काफी डिवीडियो में काफी strong बनाएगा guys rumor news के अनुसार यह phone launch रखती है May 2018 पर अभी तक इस phone के regarding कोई भी confirmed news नहीं है but आप अगर बात करेंगे इस phone के price की बारे में तो according to my smart price इस phone के price होती है 14,999 रूपीज यह लगभाए 14,000 रूपीज के आसपास so guys देखते हैं थाओ में ओपीज एली चाइन पर या फिर इंडिया पर इस phone के अप तरह लांच करती है और इसका price का होती है और इसमें के का feature इंक्रेट होती है so anyways let me know what your thoughts and I'll see you tomorrow peace out